हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप? आज हम लोग करेंगे interest on drawings, क्योंकि हम लोगों ने पहले सिक्स केसेस कर लिए हैं जिसमें हम लोगों ने बिगिनिंग ऑफ ईच मंथ किया था, मिडिल एंड, फिर हमने क्वार्टरली वाला क्वेश्चन किया था सॉल्व। तो अभी हम लोग करेंगे सेवेंथ सिचुएशन। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो आप ज़रूर उसको देखिए, और इसमें हम लोग आज तीन सिचुएशन पढ़ेंगे और ये कंप्लीट हो जाएगा टॉपिक। तो आइए शुरू करते हैं। ये वाला केस है, अगर कोई पार्टनर विड्रॉ करता है ड्यूरिंग सिक्स मंथ्स, आप कई बार क्वेश्चन में देखेंगे कि पार्टनर्स जो हैं विड्रॉ करते हैं ड्यूरिंग सिक्स मंथ्स। क्वेश्चन में गिवन होगा कि किसी पार्टनर ने साल के दौरान सिर्फ छः महीने विड्रॉ किया। तो ऐसे में सबसे पहले बीइंग ए स्टूडेंट हमें क्या ध्यान देना है कि अगर उसने ड्यूरिंग द ईयर किया है सिक्स मंथ्स, तो हमें ये मान के एज्यूम करके चलना है कि उसने लास्ट के सिक्स मंथ्स विड्रॉ किए होंगे। सबसे पहले तो ये। अब लास्ट के सिक्स मंथ्स कौन से आएंगे? अगर क्लोजिंग डेट थर्टी फर्स्ट मार्च होगी तो लास्ट के सिक्स मंथ्स आप दिमाग लगा के सोच सकते हो, वो आएगा अक्टूबर से स्टार्ट होगा, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, मार्च, सिक्स मंथ्स हो गए हमारे। तो बेसिकली हमारे अक्टूबर से स्टार्ट होगा और मार्च में क्लोज होगा। अब तीन सिचुएशन है ऐसे क्वेश्चन में, एक तो at the beginning of each month, at the middle of each month और at the end of each month. और जैसा कि हम लोगों ने फॉर्मूला डिस्कस किया था, फॉर्मूला क्या था? interest on drawing का फॉर्मूला था total drawing into rate into average period upon twelve. तो ये आप देख रहे हो ना, जो ये एवरेज पीरियड जिसको मैं हाईलाइट कर रहा हूँ, ये देखिए रेड से करके दिखा रहा हूँ आपको, ये वाला पार्ट, ये जो है ये, ये हमारा एवरेज पीरियड है। तो सब लड़ाई इसी की है, इसी को हमें सीखना है कैसे सॉल्व होगा। तो आइए एक बार हम सॉल्व करते हैं इसको, समझते हैं कौन सा स्टेप कर रहे हैं, बिगिनिंग ऑफ ईच मंथ और कितना है ड्यूरिंग सिक्स मंथ्स, ये रहा ड्यूरिंग सिक्स मंथ्स। तो इसको देखिए कैसे हम करेंगे। अगर इसने विड्रॉ किया है ड्यूरिंग सिक्स मंथ्स और at the beginning of each month कर रहे हैं तो कैसे सॉल्व होगा। यहाँ देखिए इसमें हमारे पास पेज मिल जाएगा, यहाँ साफ से कर सकते हैं। मान के चल रहे हैं कि उसने बिगिनिंग ऑफ ईच मंथ किया है और ड्यूरिंग सिक्स मंथ्स किया है। तो जैसे कि मैंने आपको बताया अक्टूबर से शुरू होगा, तो यहाँ हम ऐसे कर सकते हैं, समझने के लिए करा रहा हूँ ऐसे, अक्टूबर, फिर आएगा नवंबर, फिर आ जाएगा हमारा दिसंबर, फिर हमारा जनवरी आ जाएगा, फिर फरवरी और यहाँ आ जाएगा मार्च। तो अब क्वेश्चन क्या था? क्वेश्चन था sir beginning of each month. अगर वो बिगिनिंग ऑफ ईच मंथ का क्वेश्चन है तो, तो पहले बिगिनिंग ऑफ ईच मंथ में उसने अक्टूबर में पहली बार ड्राइंग किया होगा, तो अक्टूबर के एकदम स्टार्टिंग में ही कर लिया होगा यहाँ पे एक तारीख को। तो कितने फॉर्मूला क्या है? Time left after first drawing plus time left after last drawing divided by टू। तो एवरेज पीरियड का फॉर्मूला है, तो आप देख सकते हो एवरेज पीरियड यहाँ पे हम कैसे निकालेंगे। अगर ये वीडियो से पहले वाली नहीं देखा है तो आप जरूर देखें, तभी इसको करें। तो आप देखो टाइम कितना होगा यहाँ पे, जब इसने पहली बार निकाला होगा तो गिनना शुरू करो, अक्टूबर में एक मंथ हो जाएगा, फिर नवंबर में दूसरा हो जाएगा, फिर तीसरा, फिर चौथा, फिर पांचवा, फिर छठा। तो यहाँ तक आते आते अगर आप देखो तो सबका टोटल कितना हो रहा है, सिक्स। इसी तरह से जैसा कि हमने फॉर्मूला पढ़ा, time left after first drawing that is six months. अब time left after last drawing, last drawing हमारी ये होगी, यानी कि उसने आखिरी बार यहाँ निकाला होगा, और क्योंकि बिगिनिंग ऑफ ईच मंथ निकाल रहा है, ये देखिए मैं हाईलाइट कर रहा हूँ, तो मार्च के एक तारीख को निकाला होगा, तो कितने मंथ लेफ्ट हो गए, वन मंथ। तो वन मंथ यहाँ लिख देंगे और डिवाइडेड बाई टू कर देंगे, तो हमारा एवरेज पीरियड कितना आ गया, six plus one seven divided by two, तो सेवन का हाफ कितना हो जाएगा स्टूडेंट्स, थ्री पॉइंट फाइव। तो हमारा एवरेज पीरियड कितना आ जाएगा, थ्री पॉइंट फाइव। I hope समझ में आ गया होगा आपको, हमने पहले भी ऐसे किया था। तो ये हमारा आंसर आ गया। तो at the beginning of each month for six months अगर क्वेश्चन होगा ड्यूरिंग द ईयर, तो हमारा एवरेज पीरियड आएगा थ्री एंड हाफ। तो आप यहाँ वापस आ सकते हो, यहाँ पे आप देखो, यहाँ पे इन्होंने सॉल्व करके निकाला हुआ है थ्री पॉइंट फाइव आपके सामने है, ये देखिए थ्री पॉइंट फाइव। तो ये है हमारा आंसर। अब हम आ जाते हैं middle of each month. Same वही तरीका है, मिडिल ऑफ ईच मंथ करेगा तो अक्टूबर से ही तो स्टार्ट करेगा, क्योंकि ये सिक्स मंथ वाला क्वेश्चन है। तो अक्टूबर से जब वो स्टार्ट करेगा तो फिर से हम बना के देख सकते हैं। आप देख सकते हो यहाँ पे क्या है, मिडिल ऑफ ईच मंथ बोला है आपको, मिडिल ऑफ ईच मंथ। तो अगर वो मिडिल में कर रहा है तो आप शुरू करो जरा फिर से, अक्टूबर नवंबर में निकाला होगा दूसरा, फिर दिसंबर में, फिर जनवरी, फिर फरवरी और मार्च। तो आप देख सकते हो अगर उसने मिडिल में किया है तो अक्टूबर के मिडिल में किया होगा, यानी फिफ्टींथ ऑफ अक्टूबर को किया होगा। तो मैं यहाँ ऐसे कर देता हूँ, तो आप देखो कितने मंथ्स लेफ्ट हो गए, क्योंकि फॉर्मूला क्या कहता है, month left after first drawing. ये मत भूलिएगा कि पहली ड्राइंग उसने अक्टूबर में ही किया है, अप्रैल में नहीं किया, ध्यान रखिएगा। तो अक्टूबर के मिडिल में किया होगा फिफ्टींथ अक्टूबर को, तो आधा अक्टूबर बच गया और आगे के पांच महीने बच गए, तो कितना टाइम लेफ्ट आ गया, फाइव पॉइंट फाइव प्लस। अब लास्ट मंथ में आ जाओ, क्योंकि फॉर्मूला है last drawing, time left after first drawing and time left after last drawing. तो सीधा लास्ट ड्राइंग के मिडिल में आ जाओ, इसका मिडिल करेंगे तो कितना टाइम लेफ्ट रह गया, हाफ, तो यहाँ हो जाएगा जीरो पॉइंट फाइव, और एवरेज निकालने के लिए हम टू से कर देंगे डिवाइड, तो ये आ जाएगा हमारा थ्री। तो एवरेज कितना आ गया मिडिल ऑफ ईच मंथ का, ये आ गया थ्री। तो यहाँ आप देख सकते हो पीछे आंसर में आप देखो इसमें इसने थ्री लिखा हुआ है और यहाँ थ्री निकला हुआ है। तो इस तरह से इसको सॉल्व करना है स्टूडेंट्स। अब एंड ऑफ ईच मंथ आ जाते हैं। ये कौन सा क्वेश्चन है, आपको टॉपिक पता ही है, ये है ड्यूरिंग सिक्स मंथ्स। ध्यान रखना ड्यूरिंग सिक्स मंथ्स का क्वेश्चन है ये। तो अब आ जाते हैं इसको हम फिर से वापस यहाँ पे ही, अगर हम सिक्स मंथ्स देखें फिर वही प्रोसेस होगा हमारा। एंड ऑफ ईच मंथ बोला है, end of each month, of each month for six months, छह महीने के लिए निकाला है। तो अब क्योंकि फॉर सिक्स मंथ्स है तो हम एज्यूम करके चल रहे हैं कि उसने अक्टूबर से निकालना शुरू किया होगा। तो अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर और फिर जनवरी, फरवरी और मार्च। ये आप मन में भी अब कर सकते हो प्रैक्टिस के हिसाब से। एंड ऑफ ईच मंथ बोल रहा है, तो जब इसने एंड बोला है तो आप देख सकते हो अक्टूबर के एंड में पहली बार ड्राइंग किया होगा उस पार्टनर ने। तो कितने मंथ्स के लिए उस ड्राइंग का इस्तेमाल किया होगा उसने, नवंबर में, दिसंबर में, जनवरी, फरवरी, मार्च। तो कितने मंथ्स हो गए, फाइव। अब time left after last drawing पे आ जाते हैं। Time left after last drawing हमारा मार्च है, तो मार्च के एंड में जब आप जाओगे, यहाँ देखो लाइन खींच रहा हूँ, तो कितने मंथ्स बचे, आप कहोगे सर जीरो बचे क्योंकि मार्च के एंड में किया है, तो जीरो हो जाएगा डिवाइडेड बाई टू, तो कितना आ जाएगा स्टूडेंट्स, टू पॉइंट फाइव आ गया हमारा एवरेज पीरियड। तो आप देख सकते हो आंसर में टू पॉइंट फाइव यहाँ पे भी आपको करके इसने दिखाया है बुक में, टू एंड हाफ, तो ये रहा। तो ये आसान है इसमें कैलकुलेशन। अब आप, मैं गेस करता हूँ, आप हंड्रेड परसेंट श्योर हूँ कि आप इसको अब मन में कर ही रहे होंगे, तो इसमें आपको कोई दिक्कत नहीं होने वाली है, आपके लिए आसान हो जाएगा ये। तो ये हमने यहाँ पे सॉल्व कर लिया। अब एक क्वेश्चन प्रैक्टिस कर लेते हैं जल्दी जल्दी। एग्जाम्पल देखिए, इसी से रिलेटेड है। आप इसमें देखिए क्या बोल रहे हैं। तीन पार्टनर थे ए बी सी, और एक अक्टूबर को, इसमें देखो अच्छी बात क्या है कि इसने डेट ही बता दिया, on first October 2019 sharing profits equally. इन्होंने क्या करा, प्रॉफिट शेयर कर रहे हैं इक्वली। अब ये कह रहा है ए ने ड्रॉ किया four thousand in the beginning of each month, आज कब तक के लिए किया, सिक्स मंथ्स के लिए। ये वाली लाइन बहुत इंपॉर्टेंट है, for six months ended thirty first March. और इसी तरह से बी ने जो ड्रॉ किया ये फोर थाउजेंड कर रहा है, और ये वाली लाइन फिर बोल रहा है कि at the end of every month for six months. और सी इसी तरह से ड्रॉइंग कर रहा है four thousand middle of every month कर रहा है फॉर सिक्स मंथ्स। ये वाली लाइन देखिए फॉर सिक्स मंथ्स, और सबका क्लोजिंग डेट थर्टी फर्स्ट मार्च है। यानी कि तीनों पार्टनरों ने विदड्रॉइंग किया, ड्रॉइंग किया है, और तीनों ने फोर थाउजेंड ड्रॉ किया है। रेट हमें दिया हुआ है, और इन्होंने क्या किया, अगर आप देखो फाइव परसेंट का रेट है, देखो नीचे दिया हुआ है रेट ऑफ ड्राइंग फाइव परसेंट है। एक ने तो बिगिनिंग में किया, दूसरे बी पार्टनर ने एंड में किया, और सी पार्टनर ने मिडिल में किया।
कह रहा है interest on drawing करके दिखाओ, तो हम सॉल्व करेंगे। हमारे पास फॉर्मूला है। सबसे पहले जो सबसे बड़ी लड़ाई है वो है एवरेज पीरियड निकालने की। तो आप सबसे पहले केस वन में देखो, जिसमें एक पार्टनर ने बिगिनिंग में किया था, आपको याद होगा बिगिनिंग में किसने किया था, ए ने। तो इसने क्या किया था, four thousand at the beginning of each month किया था फॉर सिक्स मंथ्स, और एंडिंग है थर्टी फर्स्ट मार्च। तो अगर आप देखो, फिर से मैं वहीं ले चलता हूं आपको, यहाँ पे सफाई से कर सकते हैं। आप देखो उसने क्या किया था, बिगिनिंग में किया था ना, तो हम क्या करते हैं, एंडिंग क्या बोला है, थर्टी फर्स्ट मार्च। तो मार्च एंड होगा तो छः महीने के लिए जब उसने किया होगा तो आप समझ सकते हो अक्टूबर से ही शुरू करेगा, तो अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर और जनवरी और फरवरी। तो उसने विड्रॉ किया होगा बिगिनिंग में यहाँ पे, तो फिर कितने टाइम बच गया, सिक्स मंथ्स। और फिर यहाँ पे किया होगा बिगिनिंग में तो one month divided by two, तो कितना आ गया सेवन बाई टू, यानी कि थ्री पॉइंट फाइव। अच्छा, एक जो इंपॉर्टेंट चीज़ है जिसके लिए मैंने किया, उसने हर बार ड्राइंग कितना किया था सर, हर एक महीने में फोर थाउजेंड उसने विड्रॉ किया था। तो यहाँ पे अक्टूबर में फोर थाउजेंड किया होगा, फिर नवंबर में भी फोर थाउजेंड उसने किया होगा ड्राइंग, यहाँ देख सकते हो आप, फिर दिसंबर में भी किया होगा, फिर ऐसे ही करते करते उसने हर एक महीने में चार चार हज़ार विड्रॉ किया होगा। तो आप देख सकते हो पूरा ड्राइंग कितना हो गया, गिनो, सिक्स बार उसने ड्राइंग किया, तो टोटल ड्राइंग कितना हो गया स्टूडेंट्स, ट्वेंटी फोर थाउजेंड, ठीक है, क्योंकि उसने अक्टूबर में भी किया, नवंबर में, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, मार्च, तो ट्वेंटी फोर थाउजेंड उसने ड्राइंग किया। और रेट आपका क्या था, फाइव परसेंट, यानी फाइव अपॉन हंड्रेड, और एवरेज पीरियड आपके सामने है थ्री पॉइंट फाइव, और फॉर्मूला क्या होता है, एवरेज पीरियड अपॉन ट्वेल्व होता है, तो अपॉन ट्वेल्व हम कर लेंगे। तो आप देखोगे इसमें सॉल्व करके आप निकालोगे तो ट्वेंटी फोर थाउजेंड का फाइव परसेंट कितना हो जाएगा, ट्वेल्व हंड्रेड, और ट्वेल्व हंड्रेड का आप देखो ट्वेल्व से डिवाइड कर दो तो आपको सीधा आंसर निकल आएगा, आप आंसर देख सकते हो। तो ऐसे ही इन्होंने भी किया हुआ है, थ्री हंड्रेड फिफ्टी आंसर निकल के आ जाएगा, जो कि आप देख रहे हो यहाँ पे सेम वही चीज़ एप्लीकेबल होगा, आंसर will be three hundred fifty. इसी तरह से बी का जब हम निकालेंगे तो मिडिल ऑफ द, उसने एंड ऑफ द मंथ बोला, ध्यान रखना, एंड ऑफ एवरी मंथ, तो एंड वाला फॉर्मूला लगा देंगे। अगर उसने एंड में किया होगा तो अक्टूबर के एंड में किया होगा तो मन में गिनो जरा कितने मंथ्स बचे, बिल्कुल सही हो, फाइव मंथ्स बचे, तो फाइव मंथ्स लिख देंगे। और इसी तरह से दिसंबर के एंड में किया होगा तो कितने मंथ्स बचे होंगे, जीरो, तो ये हो गया, तो कितना आ गया टू पॉइंट फाइव, तो आप देख सकते हो यहाँ टू पॉइंट फाइव लिया है। रही बात drawings की, तो हर महीने उसने विड्रॉ किया था, तो छह बार उसने विड्रॉ किया तो ट्वेंटी फोर थाउजेंड आ गया। अब आ जाता है एंड ऑफ मंथ, जो मिडिल ऑफ मंथ लिया था इसने, तो इसको आप खुद ही सॉल्व कर लो, आप कर लोगे। तो मैं उम्मीद करता हूं जब भी क्वेश्चन आएगा इस तरह का कि Made only for six months तो आप इसमें ज़रूर देखिएगा कि कब से शुरू कर रहा है। सबसे पहला पॉइंट कि कब से शुरू कर रहा है, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है और क्वेश्चन स्टार्ट करोगे, ठीक है? और इसके बाद उसी तरह से क्वेश्चन चलेगा। लेकिन इसमें एक और कॉम्प्लिकेटेड चीज़ें क्या आती हैं, जो क्वेश्चन में नहीं गिवन है, मैं आपको समझा रहा हूँ। मान लो कि इसी में इसने ये बोला होता कि उसने सिक्स मंथ्स के लिए ड्राइंग किया और अप्रैल से शुरू कर रहा है। कब से कर रहा है? अप्रैल से शुरू कर रहा है, लेकिन उसने क्लोजिंग डेट जो है थर्टी फ़र्स्ट मार्च है। तो ऐसे सिचुएशन में हम कैसे सॉल्व करेंगे? यहाँ फिर एक बार समझा देता हूँ आपको। उसने ड्राइंग शुरू किया अप्रैल से और सिर्फ़ सिक्स मंथ्स के लिए किया है, सिर्फ़ सिक्स मंथ्स के लिए। और क्लोजिंग डेट कह रहा है थर्टी फ़र्स्ट मार्च है। तो ये है क्वेश्चन कि भाई बिगिनिंग में उसने शुरू किया, बिगिनिंग ऑफ़ ईच मंथ कर रहा है और स्टार्ट किया है उसने अप्रैल से और फॉर सिक्स मंथ्स कर रहा है। कितना? फॉर सिक्स मंथ्स। और क्लोजिंग डेट आपको दे दिया बुक वाले ने थर्टी फ़र्स्ट मार्च। तो यहाँ एक टेंशन बढ़ गई। ये क्वेश्चन बहुत ही चेंज हो चुका है। अब ये एग्ज़ाम्पल में नहीं है, लेकिन मैं आपको समझा रहा हूँ कैसे करेंगे। देखिए, अगर उसने स्टार्टिंग करा है अप्रैल से तो हम अप्रैल से ही गिनेंगे। अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर और इसी तरह से अक्टूबर, नवंबर और दिसंबर, जनवरी, फरवरी, फिर मार्च पे आ जाओगे आप, मार्च पे। तो आप यहाँ देखो, अब जब उसने पहले स्टार्टिंग में विड्रॉ किया होगा, बिगिनिंग ऑफ़ ईच मंथ, तो बुक वाले ने क्या बोला है, उसने सिर्फ़ सिक्स मंथ विड्रॉ किया। तो उसने विड्रॉ कब किया होगा? अप्रैल के एट द वेरी बिगिनिंग, तो यहाँ किया होगा। लेकिन उसने सिक्स मंथ किया है, तो सिक्स मंथ कहाँ तक आ रहा है स्टूडेंट्स? सितंबर तक आ रहा है। तो उसने जो ड्राइंग किया होगा अप्रैल में किया होगा, मई में, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर के बिगिनिंग में किया होगा। तो जब उसने पहली ड्राइंग किया तो कितने मंथ्स लेफ्ट हैं? फॉर्मूला क्या कहता है? फॉर्मूला कहता है time left after first drawing. अब time left after first drawing में तो गड़बड़ हो गई ना, क्योंकि फ़र्स्ट ड्राइंग क्या है? फ़र्स्ट ड्राइंग आप देख सकते हो अप्रैल है, तो मंथ के एंड से कैलकुलेट करते हैं। Time left after first drawing, month March लोगे आप क्लोजिंग गिनते समय, तो कितने मंथ लेफ्ट हैं सर? अप्रैल से लेके मार्च तक गिनेंगे अब, तो कितने मंथ हो गए? ट्वेल्व। और इसी तरह से स्टूडेंट्स जब आप ये वाला गिनोगे तो ये उसने सितंबर में किया होगा, तो कितने मंथ्स लेफ्ट रह गए? तो ये रह गए सिक्स मंथ्स। तो ये हो जाएगा हमारा twelve plus six divided by two, तो कितना आ जाएगा? नाइन। तो हमारा एवरेज पीरियड ऐसे क्वेश्चन में कितना आएगा स्टूडेंट्स? नाइन। ये ध्यान रखिएगा। और टोटल ड्राइंग कितना है ड्यूरिंग द ईयर, आप देख सकते हो सिक्स मंथ्स के लिए इसने विड्रॉ किया है, तो सिक्स से इंटू करके निकाल सकते हो। तो मैं उम्मीद करता हूं कि ऐसा क्वेश्चन भी अगर आया कॉम्प्लिकेटेड तो अब आप सॉल्व कर लोगे। इसी तरह से आप मिडिल भी दे सकता है और एंड भी दे सकता है।
तो आप ऐसे क्वेश्चंस को ज़रूर सॉल्व कीजिएगा, एक्सरसाइज में ज़रूर आ सकता है। अब हम आ जाते हैं नया वाला सिचुएशन पे, सिचुएशन नंबर एट। देखो इसमें कह रहा है कि if the date of withdrawal is not given, interest on total drawing for the year is calculated for six months. कई बार क्या होता है क्वेश्चन में आपको इनफैक्ट क्वेश्चन में ऐसे दे देगा कि उसने drawings किया ड्यूरिंग द ईयर, लेकिन वो ये नहीं बताएगा कि बिगिनिंग में किया या मिडिल में किया या एंड में किया। और आप हमेशा याद रखना उसमें तीन चीज़ें देखी जाती हैं, एक तो drawings वर्ड यूज करेगा, एक रेट per annum देगा। तो इसमें आपको याद रखना है कि जो रेट, इस तरह के क्वेश्चन को करने के लिए आपको सीधा-सीधा आंसर निकाल सकते हो आप। ऐसे में आंसर होगा एवरेज पीरियड सिक्स मंथ्स, लेकिन कैसे होगा ये भी हम समझ सकते हैं। देखिए मैं इसको आपको एक क्वेश्चन के थ्रू समझाऊंगा। कह रहा है calculate the interest on drawing of Rakesh at the rate ten percent per annum for the year ended thirty first March two thousand twenty in each of the following alternate cases. अब देखिए क्वेश्चन में क्या खास बात है, इसने drawings किया, रेट है दस परसेंट और इसने क्लोजिंग डेट भी बता रखी है थर्टी फर्स्ट मार्च है। तो इसमें देखिए सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या आएगी कि जब केस वन पूछ रहा है तो कह रहा है if the drawings during the year were thirty thousand, कह रहा है साल के दौरान उसने जो drawings किया है वो तीस हजार किया है। अब क्या आपको ये बता रहा है कि मिडिल में है कि बिगिनिंग में है कि एंड में है? प्रॉब्लम है कि उसने नहीं बताया। दूसरी बात जो मैं आपको हमेशा बोलूंगा कि ये ध्यान देना, drawings वर्ड देखना, drawings का मतलब है बहुत बार ड्राइंग किया उसने, एट द रेट में परसेंट per annum जरूर चेक कीजिएगा। और ऐसी सिचुएशन जब भी आएगी, दोनों सिचुएशन मैच करेगी तो आपको तुरंत समझ जाना है कि आपको एवरेज पीरियड निकालना ही पड़ेगा। तो ऐसे सिचुएशन में जिसमें आपको बिगिनिंग, मिडिल और एंड नहीं दिया है, ऐसे में आपको हमेशा साल का मिडिल लेना है। यानी एक साल का जो ड्यूरेशन है, एक साल में कितने मंथ्स होते हैं, ट्वेल्व, तो उसका एवरेज पीरियड ऑटोमेटिकली सिक्स आ जाएगा। तो आपको ऐसे क्वेश्चन में जो एवरेज पीरियड होगा that will be six percent पर है, ठीक है। तो सिक्स ये आ जाएगा सिक्स अपॉन ट्वेल्व, तो एवरेज पीरियड कितना आ गया, सिक्स। I hope समझ में आ गया होगा। ऐसे में एज्यूम कर लिया जाता है कि हर एक महीने के मिडिल में उसने ड्राइंग किया होगा। मैं आपको एक बार फिर रिपीट कर रहा हूं, ऐसे क्वेश्चन में जब आपको बिगिनिंग नहीं दे रखा हो, मिडिल नहीं दे रखा हो और एंड नहीं दे रखा हो, तो ये एज्यूम कर लिया जाता है कि उसने हर महीने के बिगिनिंग ना करके मिडिल में किया होगा, हर महीने के मिडिल में। तो आप देख सकते हो, यहां से मैं आपको समझाना चाहूंगा, हालांकि इसका आंसर सिक्स ही आना है, आप रट भी सकते हो। अब इसमें देखो ऐसे समझ सकते हो, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, ऐसे कर करके हर महीने चला होगा। तो जनवरी, फरवरी और मार्च, ये हम पीछे पढ़ चुके हैं। अगर ये उसने बोला है कि उसने drawings किया और ये नहीं बताया कि मिडिल है कि बिगिनिंग है कि एंड है, तो ऑटोमेटिकली एज्यूम कर लिया जाता है कि ये मिडिल ऑफ ईच मंथ है। तो इस मंथ के मिडिल में किया होगा तो कितने मंथ्स रिमेनिंग रह गए, मार्च तक गिनना पड़ेगा। तो 11.5 प्लस मार्च के मिडिल में किया होगा तो कितने रह गए स्टूडेंट्स, 0.5, तो कितना हो जाएगा ये आप देख सकते हो सिक्स ही आया ना आंसर घूम फिर के। तो बस यही है कि एज्यूम कर लिया जाता है कि मिडिल ऑफ ईच मंथ किया है, लेकिन आप ये भी तरीका अपना सकते हो कि पूरे साल का हाफ ले लीजिए। तो ये सबसे बेटर तरीका है इस तरह के क्वेश्चन को सॉल्व करने का। अब आप क्वेश्चन देखो एक, किसने कैसे, जो हम पढ़ रहे थे क्वेश्चन उसको कैसे सॉल्व करना है। अगर केस वन में उसने drawings किया है तीस हजार साल के दौरान, तो आप वही फॉर्मूला लगा दो। फॉर्मूला देखो नीचे सॉल्व कर रहे हैं, assuming that the drawings were made evenly throughout the year, interest on drawing will be calculated for six months. अभी मैंने करके भी दिखाया आपको, यहाँ पे देखो सफाई से एक बार देख लेते हैं, सिक्स मंथ्स आ जाएगा ये, सॉल्व कर देते हैं। इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग कितना होगा, साल के दौरान कितना किया तीस हजार, रेट कितना है सर टेन परसेंट है, average period upon twelve, six upon twelve, answer आ जाएगा आपका फिफ्टीन हंड्रेड। इसी तरह से सेकंड केस में उसने विड्रॉ किया है, हर, हर महीने वो विड्रॉ कर रहा है टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड, ये नहीं बता रखा मिडिल है कि बिगिनिंग है कि एंड है, तो ऑटोमेटिकली हम मिडिल मान लेते हैं, मिडिल ऑफ ईच मंथ। तो इसका फॉर्मूला आप सीधा ही निकाल लो, सिक्स मंथ्स आ जाएगा। तो पूरे साल में बारह महीने होते हैं, तो आप कर सकते हो twenty five hundred into twelve, ये आपका आंसर घूम फिर के फिर से थर्टी थाउजेंड आ जाएगा। तो आप देख सकते हो थर्टी थाउजेंड का दस परसेंट सिक्स मंथ्स के लिए फिफ्टीन हंड्रेड, इसका भी आंसर वही आया निकल के। तो मैं उम्मीद करता हूँ ये आपको आ गया होगा समझ में। अब आप इसमें देख सकते हो, अगर इसने एक नोट दिया ये भी पढ़ने लायक है, कह रहा है if the date of drawing is not given and accounting period is less than six months then the interest on drawing will be calculated for the half of accounting period. अगर मान लो ऐसा ही क्वेश्चन है और उसके अंदर ना बिगिनिंग बोला है, ना मिडिल बताया, ना एंड बताया है, और छः महीने से कम का है, तो हम क्या करेंगे ऐसे सिचुएशन में फिर उसका एवरेज पीरियड ले लेंगे। जैसे मान लो सिर्फ चार महीने का ही बोला है और ये नहीं बताया कि बिगिनिंग में किया कि एंड में किया कि मिडिल में किया, तो चार महीने का जो दिया है उसी का एवरेज मान लो, तो चार महीने का एवरेज कितना होगा टू। अगर उसने पाँच महीने बोला होता तो उसका एवरेज कितना होता टू पॉइंट फाइव। तो इस तरह से हम क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। अब लास्ट केस पे आ जाते हैं, सिचुएशन नंबर नाइन पे। देखो when the, अब ये सबसे आसान है, अगर रेट नहीं दिया होता, मान लो कई बार क्या होता है रेट दे रखा है टेन परसेंट, अब आप हमेशा देखते हो पर एनम दिया रहता है, मान लो पर एनम नहीं गिवन है, सिर्फ टेन परसेंट गिवन है, पर एनम नहीं गिवन है, नहीं गिवन है, तो कैसे करेंगे? तो ऐसे में हम टाइम पीरियड को कैलकुलेट नहीं करते। ये क्वेश्चन आसान है, लेकिन जल्दी जल्दी में बच्चे ध्यान नहीं देते। आपको हमेशा क्वेश्चन को सॉल्व करते समय ये जरूर चेक करना है कि पर एनम दिया है कि नहीं दिया है। अगर पर एनम नहीं दिया है स्टूडेंट्स तो आपको सीधा सॉल्व करना है। कैसे, एक क्वेश्चन के थ्रू हम देख रहे हैं, कह रहा है कि कैलकुलेट, देखो एग्जाम्पल थर्टी टू है, calculate interest on A's drawings if the rate is ten percent if he withdrew two lakh fifty thousand during the year. आपने एक चीज नोट किया, टेन परसेंट पर एनम नहीं बोल रहा है, टेन परसेंट बोल रहा है, और इसने बोला है टू लाख फिफ्टी थाउजेंड साल की ड्राइंग है, तो कैसे करोगे? टू लाख फिफ्टी थाउजेंड का सीधा दस परसेंट निकाल दोगे, एवरेज पीरियड नहीं लोगे, तो आंसर आपका निकल के आ जाएगा। नोट में ये बोला है कि जनरली आप ऐसे क्वेश्चंस नहीं आते हैं, लेकिन ऐसे आ गई है तो हमारी तो लॉटरी लग जाएगी, हमें एवरेज पीरियड निकालना ही नहीं पड़ेगा। तो अब हमने जितने भी इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग में केसेस हो सकते हैं वो सब हमने डिस्कस कर लिया है। अब मैं आपको चाहूँगा, देखो प्रैक्टिस से ही फर्क पड़ता है, आप प्रैक्टिस करोगे तो जो हम लोग मंथ्स लिख लिख के बार बार समझ रहे हैं ना, ये मंथ्स आप अपने दिमाग में बिठा के कर सकते हो और हर एक क्वेश्चंस को प्रैक्टिकली सॉल्व कर सकते हो। मैं आपसे फिर कहूँगा कि आपको हमेशा ये ध्यान रखना है कि आप क्वेश्चंस को टेक्निकली समझो, रटो मत, एवरेज पीरियड को कभी भी याद करने की कोशिश मत करना, क्योंकि एग्जाम में आपको मंथ्स इधर उधर करके जरूर देगा। तो मैं उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आई होगी ये वीडियो। और अगर इससे पीछे वाले भी, अगर जो ड्राइंग के बाकी के सिचुएशन है मेरे पिछली वाली वीडियो मैंने डाल रखे हैं, आप उसको ज़रूर देखिए, और ऐसा करने से आप इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग की किसी भी क्वेश्चन को सॉल्व कर पाएंगे। मैं उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर अच्छी लगी है तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और सब्सक्राइब कीजिएगा, जिससे कि अपकमिंग वीडियोज़ आप देखते रहें। Thank you for understanding and listening to this video and have a nice day.